अच्छ आच्छ करा आप देख सकते हैं इसकी मा जो बेवा हुई है एक दर्द उसी को होता है जो उसको पता लगता कि दर्द कितना है इनका फादर साथ जिन्दा थे और वही इनका इलाज करा थे जैसा भी हो सकता था वो कर रहते हैं इनका इलाज लेकिन जब उनकी देख हुई तो उससे बाद किया होई है उससे बाद हमारे को पता लगा कि इस बच्चे की प्रावलम है जाकर वहरियस चता है ती रोज अगर वहरिबाद दो यह ठी है बच्चे का बाप नहीं है यह आपका तलबगार है आपकी मदद का तलबगार है और जाद से जादा इसकी मदद करें और खास कर में खड़ी आमाम को कहना चाहता हो कि तासिर खड़ी यह लोग जो है बातशूर reward साथ मेरेवनेम मेरे वदत करें है ताकि मैं अपने हिलाज करा सको एक यतीम बेसहारा आठ साला बच्चा जिन्दगी और मौत की जंग लड़ रहा है मुंतजिर है आप लोगों की दुआउं का मुंतजिर है आप लोगों से माली मदद का आपको बताते चलें तोसीफ अलताफ सन अफ लेट अलताफ हुसेन नाइक जिसकी उमर आच साल है और बोन मेरो ट्रांस्पलांट होना है इसका और ये खड़ी सब्डविजन बनहाल का रहने वाला है इस वकत ये पी जी आई चंदीगड में जेरे इलाज है आपको बताते चले कि तोसीफ अहमद की उमर एक साल की थी कि उसके वालिद का साया उसके सर से उट गया आप अन्दाजा लगाएं कि वो बच्चा जो अबी दूद पी रहा था और वालिद का साया सर से उट गया और इस मा का क्याहाल हुआ होगा जिसका ये सहारा था शायद उसकी आखरी उमर में ये बेटा उसका सहारा बनता लेकिन आज जिन्दगी और मोत की जंग लड़ रहा है आपको बताता चलू में ये मनतजिर है आज तो सीफ मनतजिर है आप लोगों की दुआउं का भी और माली मदद का भी बॉन मेरो ट्रांस्प्लांट होना है इसका आठ साल का ये यतीम बच्चा मैं एक बार आपको फिर बताता चलूँ आठ साल का ये यतीम बच्चा सब्डूइजन बनहाल का रहने वाला है जो अभी पी जी आई चंदीगड में जेरे इलाज है और इसने खास जमो कश्मीर की ग अपने कामद का साया सर से उठ गया और ये बेटा जो कहीं न कहीं उसका सहारा था लेकिन आज वो जिन्दगी और मौत की जंग लड़ रहा है ये बेटा आज चंदीगड में जेरे इलाज है पी जी आई चंदीगड में और इसको 20 से 25 लाक रुपे जो हैं वो इलाज के लि घर में अलाताला की तरफ से एक आजमाईश होती हर इंसान एक ऐसे बच्चे के हम आपको दास्तान सुनानी की कोशी करेंगे ये इसकी उमर जो है वो अभी 8 साल हैं और अलाताला ने इसको आजमाईश में डाला कल में भी आप भी और सब बिमार हो सकते हैं तो मैं आज हर ए एक से रिक्वेस्ट करता हूँ जितने भी इस वीडियो को देखेंगे खासकर में तासीर खड़ी के अमाम को रिक्वेस्ट करता हूँ हाद जोड़ता हूँ कि आज इस बच्चे की आप जान बचा सकते हो अगर आप घर जाते हो शाम को आप अपने बच्चे के लिए होती हैं से पहले हम इन से जाने की कोश्च करेंगे कि इस बच्चे की प्रॉब्लम क्या है और इसकी माँ भी यहां है और इसकी चार बेटे हैं और एक लोता भाई है इनका आठ साल का मौसुम आप दे सकते हो कि किस आजमाईश में इसको डाला है तो इन से जाने की कोश्च करेज़ कि इसको प्राबलम है तो बताये हैं जी स्वाम हूल्त जो थी सबसे पहले इनका फादर साथ जो हो सकता था वो कर रहे थे इनका आल लीकिन जब उनकी देफ हुई तो उससे बाद क्या हुए उससे बाद हमारे को पता लगा कि इस बच्चे की प्राब्लम है फिर ये बच्चा फिर इन इसको सोरा ले गए सोरा से जब इनको टेस्ट बगारा कराए तो उन्होंने रेफर चेंदिगड़ पीजाई के लिए किया जब चेंदि गर्चा जो खर्चा है यह कम से कम 40 और 50 लाग के बीच में खर्चा है यह सिकंस्वरा इनिस्ट्ट के पर्चिया और यहां पे जो ड्राइगोनोज किया है ड्रोन मेरो ट्रासप्लांट इसकी वो disease है, इसको ट्रास्प्लांट होगा, और अपने relation में अगर इसको कोई donor मिल सकता है, तो DNA test जो होगा, तो इसको तक्रiellबन खर्चा 25-30,000,000 लगता है, अगर ये donor ब से होगा, तो इसको तक्रिबन 45 से या 50 लाख तक लग सकता है आज हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि इस बच्चे को पच्चास सो दो सो पांच सो किसी तरीके से जो है इसकी मदद करें और इसकी जान बचा सकते हो आप तो इनकी मा से भी हम जाने की कोश्च करेंगी कि ये बच्चा बिमार का बहा और कितना इसको खर्चा लगता है अन्धान दोहन हुंदौस ये तो ब्यामार गों गवाड़ नस्ताने प्याच्चे शेमिस यलाज करां आप आप खर्चुस वार्या लागन एस्थानिक खर्च ल पर च्लागन आप दोपन शौठल नह च्लागन क्या मदर स्चावाड़ चाते हो मिच्च्छ बच्चिय बच्चिय इसकर कराएं तो ये मीश गह बाना ब्टर। तो ये बच्चिय अदेन वार्याज फ़ एकितन स्चा लाज कि ये बच्चरों कीष रहान दोश्च तो बच् आज इस बच्चे का बाप नहीं है यह आपका तलबगार है आपकी मदद का तलबगार है और जादा से जादा इसकी मदद करें और खासकर में खड़ी अमाम को कहना चाहता हूं कि तासिर खड़ी के लोग जो है बाशूर लोग है और अलह ताला ने उनको हर चीज़ से है तो वो आज अपने जेव से निकाल के कुछ इसकी मदद करें किसी भी तरीके से में जो है कश्मीर के लोग जो है माने जाते इनसानियत में आज मैं उनसे यह रिक्वेस्ट करता हूं बच्चे के लिए कल हम भी आप भी इस बिमारे में मुबतला होगे तो यह आजमाई श बिःश्ट करें जो है इसकी ज्यादा से जादा मदद करें किसी भी तरीके से इसकी मदद करें सोरा ले गए थे सोरा में वहाँ पर उन्हें बोला कि बून मेरो ट्रांस्प्लाइट इनको करना है तो इनका फैमिली का इनका सोर्स आफ इंकम इनके फादर साब थे उनकी डैथ होगी एक साल पहले उनकी डैथ होगी तो उसके बाद हम, मैं इनका ब्रादरी लाला, तमाम लोग उसे मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी कि वो इसकी भरपूर मदद करें, तो अगर वो 45-50 लाख रुपैन को लगता है इलाज के लिए, अगर सारे लोग मिलके इनकी मदद करेंगे, तो इनकी जान बाच सकती है. मुझे आपने भी ये सुना कि इसका बाप जो एक साल पहले गुजर गया, तो ये आपका तलबगार है मदद के लिए, प्लीज, प्लीज, खासकर में खड़ी के लोगों से कहना चाहता हूं कि इसकी पूरी, जो है, वो मदद करें, और अलाज ताला जो हर इनसान को जो इस खर्चा 45 से 50 लाक लग सकता है, कोई इसका कमाने वाला कोई जरिया नहीं है, कोई सोर्सज नहीं है, आप देख सकते हैं, इसकी मान, जो बेवा हुई है, एंछ से को पता लगता कि दर्द कितना है, तो आज हम आपको, कश्मीर क्राउं क्राउन ने आज से पहले जो इतना यतीम बच्चों और बिमार लोगों को और भुज़रू को आज तक इतनी मदद की इन्शाला आज मुझे अमेद है कि कश्मीत की अमाम और जम्मू की अमाम जो है पूरी मदद इसको करेगी और ताकि इसकी जिन्गी जो है वो बच सकती है ज्यादा से ज्यादा प्लीज इसको शेयर कीजिए 45-50 लाफ जो हैं इसका खर्चा लगता है प्लीज इसकी मदद आप कीजिए पता है नहीं कि आगे तो किसी के साथ बात करने के आपके साथ हम तो आप से यह दर्खास कर सकते हैं हमें जो लड़का मुझे था वो तो इस दुने से चले गया है अब उसका बचे है उसको इस वगत चारीज पच्चा साथ लाख रुपया लगते हैं इसलिए आप महर्माने करके हमारी किश बात करें